तो welcome friends, welcome to this new episode and still we are learning about nuclear energy. अभी भी हम न्यूक्लियर एनर्जी के बारे में ही सीख रहे हैं और आज हम नए टॉपिक पर चर्चा करेंगे। नया टॉपिक क्या है, इसके पहले हमने सीखा कि न्यूक्लियर फिशन, हमने क्या सीखा था, न्यूक्लियर फिशन, जिसमें कि एक हैवी न्यूक्लाइड को या न्यूक्लियस को तोड़ दिया जाता है और उससे एनर्जी रिलीज होती है। हम न्यूट्रॉन की बमबारी से उसको तोड़ते हैं, जिससे दो ज़्यादा बाइंडिंग वाले प्रोडक्ट बनते हैं न्यूक्ली, और उससे एनर्जी रिलीज होती है, मास लॉस होता है, एनर्जी रिलीज होती है। ये सब पूरा हम लोगों ने इसके पहले अच्छे से पढ़ लिया है और अब हम एक नई एनर्जी प्रोसेस पर या नई न्यूक्लियर एनर्जी प्रोसेस पर बात करेंगे। उसको बोलते हैं न्यूक्लियर फ्यूजन। इसको हिंदी में बोलते हैं नाभिकीय, न्यूक्लियर मीन्स नाभिकीय, और फ्यूजन को बोलते हैं हिंदी में संलयन। उसका मतलब होता है, संलयन का मतलब होता है मिलकर एक हो जाना, मिलकर एक हो जाना। तो इससे आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी इस वर्ड से। इस प्रोसेस में होता क्या है न्यूक्लियर फ्यूजन में, इसमें भी हमको एनर्जी मिलती है, ठीक है, <clears throat> लेकिन मेथड अलग है। यहाँ तोड़ फोड़ नहीं होती है, यहाँ मिलन होता है। न्यूक्लियर फिशन में क्या है, वियोग होता था, ब्रेकअप, और यहाँ हम मिलन करा रहे हैं, ठीक है। तो इसमें होता क्या है, इसका कॉन्सेप्ट ये है कि दो लाइट न्यूक्ली यानी दो लाइट न्यूक्लियस पास आते हैं, मिलते हैं और एक डिफरेंट बड़ा न्यूक्ली बनाते हैं। वो बड़ा न्यूक्ली स्टेबल ज़्यादा होता है, यानी उसकी बाइंडिंग एनर्जी ज़्यादा होती है। जो मिलते हैं दो लाइट न्यूक्ली, उनसे जो ये बड़ा न्यूक्ली जो बना मिलने से उसकी बाइंडिंग एनर्जी ज़्यादा होती है, मतलब वो स्टेबल ज़्यादा होता है। तो इसका मतलब कुछ एनर्जी रिलीज होती है तभी स्टेबिलिटी आती है। तो वो एनर्जी जो मिलती है उसको बोलते हैं energy from nuclear fusion process, मतलब न्यूक्लियर फ्यूजन से हमको मिली एनर्जी। इसको ऐसे समझते हैं। ये दो बहुत लाइट न्यूक्ली हैं ड्यूटीरियम के। किसके हैं? ड्यूटीरियम के ये न्यूक्ली हैं दो, ये आपस में मिल गए। जब ये मिल जाते हैं तो हमारा बन गया मान लो two H E four nuclei, यानी एक अल्फा पार्टिकल। ठीक है, ये हीलियम का न्यूक्लियस बना और कुछ एनर्जी रिलीज हो गई। ठीक है, बिल्कुल ऐसे समझो। ये है nuclear fusion, just like it. और भी हैं प्रोसेस, वो हम बताएंगे। जस्ट एकदम इसको एक एज ए एग्जांपल समझो कि दो लाइट न्यूक्ली, यानी ये ड्यूटेरियम ड्यूटेरियम, ये हाइड्रोजन के आइसोटोप्स हैं। ये लाइट न्यूक्ली मिले और एक बड़ा न्यूक्ली बनाया और एनर्जी रिलीज हुई। एनर्जी इसलिए रिलीज होगी क्योंकि कुछ मास का लॉस होगा। दूसरा, वो ऐसे भी आप समझ सकते हो कि ये जो ड्यूटेरियम हैं इनकी बाइंडिंग एनर्जी छोटी होती, कम होती है, यानी ये ज़्यादा अनस्टेबल है। और ये जो अल्फा पार्टिकल बना यानी हीलियम का न्यूक्ली, ये, ये ज़्यादा स्टेबल है, इसकी बाइंडिंग एनर्जी ज़्यादा है। तो जब बाइंडिंग एनर्जी ज़्यादा हो जाती है प्रोडक्ट की, तो इसका मतलब है कि एनर्जी रिलीज होती है, क्योंकि स्टेबिलिटी तभी आती है जब रिएक्शन एक्सोथर्मिक हो। देखो इसकी बाइंडिंग एनर्जी करीब 1.2 मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट पर न्यूक्लियन होती है ड्यूटेरियम की।
और हीलियम न्यूक्लियस की यानी अल्फा पार्टिकल की बाइंडिंग एनर्जी करीब सेवन मिलियन इलेक्ट्रॉन पर न्यूक्ली पर न्यूक्लियन होती है। न्यूक्लियन बोलना चाहिए, न्यूक्लियन। ओके, तो Q यानी एनर्जी रिलीज इस फ्यूजन प्रोसेस से कितनी हुई? आप जानते हो एनर्जी रिलीज निकालने के दो तरीके हैं, या तो पहले मास में लॉस ढूंढो और फिर उससे एनर्जी निकालो आइंस्टीन इक्वेशन से, ठीक है, या तो फिर आपको अगर प्रोडक्ट की जो डॉटर जो न्यूक्ली जो बने प्रोडक्ट न्यूक्ली उनकी बाइंडिंग एनर्जी पता हो और पेरेंट्स न्यूक्ली की बाइंडिंग एनर्जी पता हो, तो प्रोडक्ट की बाइंडिंग एनर्जी माइनस पेरेंट की बाइंडिंग एनर्जी, क्योंकि अगर हीट रिलीज हुई है तो प्रोडक्ट्स की बाइंडिंग एनर्जी ज़्यादा होगी। तो Q equal to binding energy of helium nucleus minus या alpha particle minus binding energy of दोनों, ठीक है, ऑफ जो यूज्ड हुए हैं पेरेंट दो हुए हैं ना, तो ऑफ टू ड्यूटेरियम न्यूक्ली। तो अब देखो बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियन थी अल्फा की सेवन मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट एक न्यूक्लियन की। अल्फा पार्टिकल में टोटल चार न्यूक्लियन होते हैं, टू प्रोटॉन टू न्यूट्रॉन। तो टोटल जो बाइंडिंग एनर्जी जो प्रोडक्ट की या डॉटर न्यूक्लियर की जो आई टोटल वो आई four seven million electron volt. ये तो थी एक न्यूक्लियन की बाइंडिंग एनर्जी और इनटू टोटल है इसमें फोर, तो four minus binding energy of दो यूज हो रहे हैं तो टू टाइम्स एक न्यूक्लियन की है बाइंडिंग एनर्जी 1.2 मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट, लेकिन एक ड्यूटेरियम में टू न्यूक्लियन होते हैं, एक प्रोटॉन एक न्यूट्रॉन, तो two into one point two million electron volt into two, एक ड्यूटेरियम न्यूक्लियस की या न्यूक्लिक की बाइंडिंग एनर्जी और दो इस्तेमाल हो रहे हैं तो टू से मल्टीप्लाई कर दिया, तो ये आ गया 28 million electron volt minus 4.8 million electron volt, यानी आंसर आ गया नियरली 23.2 मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट।
टोटल एनर्जी रिलीज। अगर आपको मास डिफेक्ट से निकालना है तो उससे भी निकालो, ठीक है। ये एक एवरेज कॉन्सेप्ट है और इससे साबित हुआ कि एनर्जी रिलीज होगी। मीन्स फंडामेंटल कॉन्सेप्ट वही है कि मास में लॉस हुआ, ये दोनों जब मिले तो इधर का मास इससे ज़्यादा होगा, वो मास लॉस होगा और उस मास लॉस के चलते क्या होगा, एनर्जी रिलीज होगी। तो ये जो एनर्जी रिलीज हुई है इसको बोलते हैं energy released by nuclear fusion process. समझ में आया है? कुछ और भी लिख के देते हैं आपको रिएक्शंस और उनके डाटा देते हैं, आप निकालिए, ठीक है। तो आप होमवर्क कीजिए, कुछ और मैं लिख देता हूँ न्यूक्लियर रिएक्शंस, होमवर्क कीजिए, ठीक है। नंबर वन, ड्यूट्रियम और ट्रिसियम। ट्रिसियम भी हाइड्रोजन का एक आइसोटोप होता है जो हाईली रेडियो एक्टिव भी होता है। ये दोनों पास में आए और मिल गए और बना एक अल्फा पार्टिकल यानी हीलियम का न्यूक्ली, ये न्यूक्ली हैं सब, और एक न्यूट्रॉन रिलीज हुआ। तो देखो न्यूक्लियन नंबर का कंजर्वेशन हो रहा है, टू प्लस थ्री और फोर प्लस वन, यानी दोनों में फाइव फाइव, यानी कि और प्लस कुछ एनर्जी रिलीज हो गई। तो आपको इस फ्यूजन, मतलब फ्यूजन इसलिए इसलिए कि दो लाइट न्यूक्ली आपस में मिले और एक बड़ा न्यूक्ली बनाया। ये बड़ा न्यूक्ली इन लाइट न्यूक्ली से ज़्यादा बाइंडिंग एनर्जी का है, तो पक्का यहाँ पर एनर्जी निकलनी चाहिए अगर ये प्रोसेस हुई है तो। तो मैं आपको डाटा दिए दे रहा हूँ, आप मास लॉस निकाल के, आप पहले मास लॉस निकालेंगे या मास डिफेक्ट निकालेंगे। इस प्रोसेस में क्या है, मास जो डिफेक्ट का मतलब क्या है कि कुछ मास लॉस होगा, यानी इधर का मास, इसका मास, इसका मास माइनस इसका मास, इसका mass, mass of one H two nuclei यानी ड्यूट्रियम का न्यूक्ली का मास और ट्रिसियम न्यूक्ली का मास माइनस हीलियम न्यूक्ली का मास यानी अल्फा का मास और माइनस न्यूट्रॉन का मास।
ये आपका मास डिफेक्ट यानी मास लॉस आ गया। तो जाहिर सी बात है, मैं आपको डाटा दिए दे रहा हूँ, ये जो वन एच वन है यानी जो ड्यूट्रियम न्यूक्ली है, न्यूक्ली लोग ऐसे भी लिख देते हैं एच टू, तो आप समझ जाइए कि ड्यूट्रियम है हाइड्रोजन का टू न्यूक्लियन वाला पार्टिकल यानी डी टू ड्यूट्रियम, और ये वन नहीं लिखते हैं लोग क्योंकि एटॉमिक नंबर तो प्रॉपर्टी है ही है। हीलियम का एटॉमिक नंबर टू होता है, प्रोटॉन टू है तो हीलियम की आइडेंटिटी टू है ना, जेड इक्वल टू टू, तो जेड लिखने की ज़रूरत नहीं होती है, वरना आप लिख लो, मतलब इसको आप हीलियम फोर भी लिखते तब भी समझ में आ जाता है कि ये अल्फा पार्टिकल की बात हो रही है, क्योंकि हीलियम की आइडेंटिटी ही उसका प्रोटॉन नंबर है जो कि टू होता है, सबको पता है, फिर भी हम लिख देते हैं। तो ड्यूट्रियम न्यूक्ली का जो मास है वो हम लिखे दे रहे हैं two point zero one four one zero A M U, यानी कि ए एम यू को शॉर्टली में यू भी लिखते हैं। ट्रिसियम न्यूक्ली का जो मास है वो है करीब three point zero one six zero four nine U. Helium nuclei यानी अल्फा पार्टिकल जो बना उसका जो मास है, ये मास है, ये ये है four point zero zero one five zero six U, और न्यूट्रॉन का जो मास है वो है one point zero zero eight six six five U, A M U कह लो चाहे यू कह लो। तो जब इसका आपका मास निकल आएगा, मास डिफेक्ट, तो आप एनर्जी जानते ही हैं कि एक ए एम यू से रिलीज कितनी एनर्जी होती है, 931 मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो जितना मास डिफेक्ट आए ए एम यू में, उसमें केवल 931 मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट से मल्टीप्लाई कर देना, समझे? तो आ जाएगा आपको heat release in this nuclear fusion process या energy release in this nuclear fusion process. Energy कहना ज़्यादा सुटेबल है हीट की जगह पर, क्योंकि ओवरऑल हमको नहीं पता कि वो हीट थर्मल इफेक्ट क्रिएट करेगी या काइनेटिक एनर्जी बढ़ाएगी, तो एवरी टाइम से एनर्जी नॉट हीट। और ये एक और प्रॉब्लम सॉल्व करना इसी तरह है कि ड्यूट्रियम का एक न्यूक्लियस और एक और ड्यूट्रियम का न्यूक्लियस बनाता है हीलियम का एक आइसोटोप जिसमें, जिसमें न्यूक्लियन नंबर, जिसमें थ्री न्यूक्लियन है, मतलब दो प्रोटॉन है। देखो प्रोटॉन तो वही रहेंगे क्योंकि वो आइडेंटिटी है, न्यूट्रॉन थोड़ा कम हो गया, यहाँ पर फोर था, यहाँ पर थ्री हो गया, बस एक न्यूट्रॉन बचा। तो ये हीलियम का एक आइसोटोप है और प्लस एक न्यूट्रॉन निकला और ये क्यू। तो पहले देखते हैं कि न्यूक्लियन नंबर का कंजर्वेशन हो रहा है टू टू फोर थ्री और वन फोर, यानी कि ये रिएक्शन ऐसे तो ठीक लिखी है। अब आप निकालिए कि इसमें एनर्जी कितनी रिलीज हुई है। तो अगर एनर्जी रिलीज हुई है, यानी अगर ये प्रोसेस हुआ है तो मास में लॉस होगा, मास में लॉस होगा तभी आपकी एनर्जी निकलेगी। तो मास आपको ड्यूट्रियम न्यूक्ली का ये देखो पता ही है वन एच टू न्यूक्ली का, यहाँ से आप ले लीजिए, ड्यूट्रियम न्यूक्ली का फिर ये ले लीजिए। आपको मैं इसका मास दिए दे रहा हूँ टू एच ई थ्री, यानी हीलियम के इस आइसोटोप का मास मैं आपको दे रहा हूँ, यूज कर लीजिए zero point zero one six zero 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 U यानी ए एम यू, और न्यूट्रॉन का मास आपको यहाँ से पता चल जाएगा। तो आप निकालिए कि इस प्रोसेस में कितनी एनर्जी मिली इस न्यू, वो मैं चलो मैं ये भी लिख देता हूँ, ठीक है। तो आप पहले मास डिफेक्ट निकालो। मास डिफेक्ट का मतलब इधर का मास ज़्यादा होना चाहिए, इधर का मास कम होना चाहिए, मास में लॉस आएगा और वो ए एम यू में आएगा, यू कह लो चाहे ए एम यू कह लो, और उसमें 931 मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट से मल्टीप्लाई कर लीजिए तो पता चल जाएगा कि इस फ्यूजन रिएक्शन में जहाँ पर टू लाइट न्यूक्ली मिलकर एक, एक बड़ा न्यूक्ली बनाते हैं, ठीक है, वहाँ पर कितनी फ्यूजन एनर्जी रिलीज हुई। आप ये दोनों न्यूमेरिकल कीजिए, वैसे सारा काम तो मैंने कर ही दिया है, बचा हुआ काम आप कर सकते हो, ठीक है। तो ये तो है एक जर्नल व्यू, ठीक है। तो लेकिन ये इतनी आसान चीज़ नहीं है जितनी आप समझ रहे हो। न्यूक्लियर फ्यूजन फिशन से बहुत टेढ़ी खीर है कराना। ऐसा समझ लो कि आज भी न्यूक्लियर फ्यूजन कराना एक टेढ़ी खीर ही है। फ्यूजन तो हो गया है, उससे हम ठीक से एनर्जी नहीं ले पा रहे हैं, मतलब उससे अभी एनर्जी हम कमर्शियल रूप से पब्लिक के लिए नहीं ले पा रहे हैं, बहुत टफ है। वो टफनेस क्या है मैं आपको इसके आगे वाले लेक्चर में बताता हूँ, ठीक है। तो ताकि आपको बोरिंग ना लगे, तो अभी आप फंडामेंटली समझ गए हैं कि न्यूक्लियर फ्यूजन क्या है, उसमें क्या होता है और उससे रिलीज एनर्जी कैसे हम कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में, जिसमें हम आपको डिफ़िकल्टीज बताते हैं कि कैसे न्यूक्लियर फ्यूजन बहुत टफ प्रोसेस है।